जी, अब हम सीखने जा रहे हैं दो नए कंसेप्ट। आज के लेक्चर में हमने दो कंसेप्ट सीखने हैं। पहला concept difference between partnership and co-ownership. ठीक है, इसके इन दोनों कंसेप्ट के बारे में ब्रीफली आप पढ़ चुके हैं, किसी हद तक इनका कंपैरिजन भी एक दो पॉइंट्स आप कवर कर चुके हैं, लेकिन इसको कंपैरेटिव फॉर्म में कंप्लीट कंसेप्ट की शक्ल में अब डिस्कस करेंगे। पार्टनरशिप और को ओनरशिप के दरमियान में डिफरेंस। फिर इसके बाद हम देखेंगे टाइप्स ऑफ पार्टनरशिप क्या है। याद रखिए दो कंसेप्ट्स हैं, एक है टाइप्स ऑफ पार्टनरशिप्स और एक है टाइप्स ऑफ पार्टनर, दोनों डिफरेंट कंसेप्ट है। आज के लेक्चर में हम सीखने जा रहे हैं types of partnership, types of partner नहीं, जो टाइप्स ऑफ पार्टनर होगा वो हम कल सीखेंगे। आज दो कंसेप्ट कौन से हैं, पार्टनरशिप और को ओनरशिप में डिफरेंस और दूसरा टाइप्स ऑफ पार्टनरशिप। अगर पार्टनरशिप का कंसेप्ट आपको क्लियर है तो आप बड़ी आसानी के साथ पार्टनरशिप और को ओनरशिप में फर्क जो है इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। पहले मैं पॉइंट आपको बताऊंगा, कोशिश करनी है कि डिफरेंस आप ढूंढे। फॉर्मेशन, पार्टनरशिप की फॉर्मेशन कैसे होती है, पार्टनरशिप कैसे बनती है? थ्रू एग्रीमेंट। कहते हैं पार्टनरशिप जब क्रिएट होगी थ्रू एग्रीमेंट। और को ओनरशिप कैसे होगी? इसके लिए एग्रीमेंट होना जरूरी नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल एक बाप के दो बच्चे हैं, जैसे ही बाप की डेथ हुई उसकी जितनी प्रॉपर्टी होती है उसके बच्चे सारे उसके को ओनर्स बन जाते हैं। उनका स्टेटस क्या था? हालांकि उन बच्चों का आपस में कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ, ठीक है। तो को ओनरशिप विदाउट एग्रीमेंट क्रिएट हो सकती है, हो सकता है एग्रीमेंट भी हो, ठीक है, कि पहले प्रॉपर्टी नहीं थी, दो भाइयों ने मिलके कोई प्रॉपर्टी बाय कर ली, अब वो दोनों उसके को, इसमें, इसमें जाहिर है प्रॉपर्टी का एग्रीमेंट तो हुआ होगा, कोई रजिस्ट्री वगैरह तो हुई होगी जो दोनों के नाम पे होगी। तो को ओनरशिप में एग्रीमेंट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, लेकिन पार्टनरशिप में एग्रीमेंट होना लाजमी है। पहला डिफरेंस क्लियर हुआ। दूसरा डिफरेंस, बिजनेस। पार्टनरशिप में बिजनेस कैरी ऑन होना लाजमी है, यानी कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी जो प्रॉफिट पर्पस के लिए की जाए, ये लाजमी है। को ओनरशिप में बिजनेस चलाना लाजमी नहीं है। जैसे जो जॉइंट प्रॉपर्टी थी, कोई होटल था हमारे, कोई घर था, उसको रेंट पे दे दिया दोनों ने। अब ये बिजनेस नहीं है। क्यों बिजनेस क्यों नहीं है? बिजनेस में तो प्रॉफिट शेयर होता है, यहां पे तो सिर्फ रेवेन्यू शेयर हो रहा है। तो पार्टनरशिप में बिजनेस होना जरूरी है, को ओनरशिप में बिजनेस होना जरूरी नहीं है। हो सकता है दो प्रॉपर्टी, हो सकता है किसी को भी रेंट ना दिया, उन्होंने कहा खाली पड़ी है प्रॉपर्टी, खाली पड़ी रहे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाज़ औक़ात ऐसे होता है, साल साल से प्रॉपर्टी के दो ओनर है, वो प्रॉपर्टी फारिग पड़ी होती है। तो तीन भी हो सकते हैं। कौन को ओनर्स की तादाद की कोई लिमिट ही नहीं है, वो तो पाँच सौ भी हो सकते हैं उन्हें को, कोई, कोई तादाद नहीं है, होते नहीं है प्रैक्टिकली इतना, लेकिन लीगली कोई लिमिट नहीं है। पार्टनरशिप में फिर भी लिमिट है कि मैक्सिमम कितने मेंबर्स होंगे, ट्वेंटी।
हाँ, प्रोफेशनल फर्म के केस में ट्वेंटी से ज्यादा हो सकते हैं, बैंकिंग बिजनेस के केस में ट्वेंटी से कम भी दस है, लेकिन पार्टनरशिप एग्रीमेंट में मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स की उमूमी लिमिट होती है। को ओनरशिप में कोई लिमिट नहीं है, कोई भी तादाद हो सकती है। ठीक है, तो यहाँ पे नेक्स्ट कंसेप्ट यही है, पार्टनरशिप में बिजनेस होगा, एक मिनट ठहरिए, पार्टनरशिप में बिजनेस होगा, को ओनरशिप में बिजनेस नहीं है, या तो कुछ भी नहीं होगा, या अगर होगा तो ज्यादा से ज्यादा रेंट शेयरिंग होगी। नंबर ऑफ पर्सन पार्टनरशिप में कितने? Minimum to maximum twenty, normally twenty से कम ज्यादा पॉसिबल है। को ओनरशिप में लॉ ने कोई लिमिट नहीं लगाई, कोई भी मेंबर हो सकता। जी पूछिए क्या क्वेश्चन है आपका? जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज होती है उनके लिए अलहदा से लॉ है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज का वो उसमें डील होते हैं, उनको हम पार्टनरशिप फर्म नहीं कहेंगे, ठीक, उनको पार्टनरशिप फर्म, ठीक है। Next, sharing of profit. Partnership में शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट होगी, को ओनरशिप में शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट नहीं होगी। अगर कोई होगी भी ना तो ज्यादा से ज्यादा शेयरिंग ऑफ रेंट होगा, शेयरिंग ऑफ रेंट होगा, शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट नहीं होगी को ओनरशिप में। और शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट कहां होगी? पार्टनरशिप में। शाबाश। नेक्स्ट, एजेंसी। पार्टनर एक दूसरे के एजेंट होते हैं, एक के एक्ट से दूसरा बाइंड हो सकता है। को ओनर्स एक दूसरे के एजेंट नहीं होते, एक बंदा अपने एक्ट से दूसरे को बाइंड नहीं कर सकता। एजेंसी रिलेशनशिप किस में क्रिएट होता है? पार्टनरशिप में। को ओनरशिप में एजेंसी रिलेशनशिप नहीं क्रिएट होता, को ओनर्स एक दूसरे के एजेंट नहीं होते। कोई भी एक बंदा जो भी काम करता रहे, दूसरा इसका जिम्मेदार कोई नहीं है। अगर को ओनर में किसी एक ने लोन लिया तो दूसरा को ओनर जिम्मेदार है नहीं, लेकिन पार्टनरशिप में किसी एक ने लोन लिया तो दूसरा जिम्मेदार, क्यों? क्योंकि इसमें एजेंसी रिलेशनशिप है। ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट, अच्छा ये इंटरेस्टिंग एग्जांपल है, ये अहम है, ये चूंकि फ्यूचर में यूज होनी इसलिए अहम कह रहा हूं, वरना इसको समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंसेप्ट बिल्कुल बिल्कुल सिंपल है कि पार्टनरशिप में अगर इंटरेस्ट को ट्रांसफर करना है सारे पार्टनर्स की कंसेंट जरूरी है, को ओनरशिप में जरूरी नहीं। भाई जिसकी प्रॉपर्टी है वो जब चाहे उसको बेचना चाहे वो बेच सकता है, ठीक है। बाज़ औक़ात ऐसे होता है लीगल डिस्प्यूट, दो लोगों की जॉइंट प्रॉपर्टी है, ठीक है, फर्ज कीजिए कि दस कनाल का प्लाट है कोई, और पांच कनाल एक है, पांच कनाल, लेकिन कलेक्टिवली ओनरशिप है दस कनाल की दोनों। अब एक, एक भाई कहता है मैंने घर ये बेच के तो मैं बाहर सेटल होना है, दूसरा कहता है नहीं मैंने इसको नहीं बेचना, डिस्प्यूट राइज हो गया।
क्या कोई एक को ओनर दूसरे की मर्जी के खिलाफ अपना हिस्सा सेल कर सकता है? सर बिल्कुल सेल कर सकता है। कोर्ट भी यही कहती है कि भाई या तो तुम खुद खरीद लो जो नहीं बेचना, या फिर इसके दो हिस्से किए जाएंगे और एक हिस्सा जो है वो बेच दिया जाएगा। लेकिन पार्टनरशिप में याद रखें, अगर आपने कोई अपना इंटरेस्ट सेल करना है, ट्रांसफर करना है, तो बाकी पार्टनर की कंसेंट होना जरूर, कोई एक पार्टनर अपनी कंसेंट से ये काम नहीं कर सकता। लेकिन मैं इसको थोड़ा डिटेल में एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। मेन कंसेप्ट हो गया ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट। यहाँ पे इंटरेस्ट से सुन लीजिए क्या मुराद, इंटरेस्ट से मुराद वो इंटरेस्ट इनकम या इंटरेस्ट एक्सपेंस नहीं है जो लोन पे होता है। अपना हिस्सा, अपना शेयर को ओनर में कोई भी को ओनर अपने हिस्से की प्रॉपर्टी किसी दूसरे को बेच सकता है, उसे दूसरे को ओनर से इजाजत लेने की जरूरत नहीं, बता दे इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन पार्टनरशिप में अगर कोई पार्टनर को पैसों की जरूरत है और वो अपना हिस्सा बेचना चाहता है पार्टनरशिप में, पार्टनरशिप में अपना हिस्सा बेचना, वो बेच सकता है, लेकिन बाकी सारे पार्टनर्स की रजामंदी के साथ। बाकी सारे पार्टनर उसे इजाजत देंगे फिर वो अपना हिस्सा बेच सकता है, वरना नहीं बेच सकता। क्योंकि जो पार्टनरशिप एग्रीमेंट होता है या पार्टनर्स होते हैं, इनका आपस में ताल्लुक फैमिली मेंबर्स की तरह होता है, ठीक है। तो इनमें कोई भी आउटसाइडर आ जाए ना, जैसे फैमिली के सारे बहन भाई बैठे हो, हमसाया कोई आगे बैठ जाए, कोई बात हो सकती है? कोई बात नहीं हो सकती फैमिली मैटर। इसी तरह पार्टनरशिप के अंदर भी चार पार्टनर जिन्होंने काम शुरू किया था, अगर किसी एक को पैसों की जरूरत है, उसने अगर किसी को सेल करना है किसी आउटसाइडर को, तो वो बाकी पार्टनर की कंसेंट होगी फिर सेल कर सकेगा, वरना सेल नहीं कर सकेगा। ये ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट का कंसेप्ट समझ आ गया? ये हम डिटेल में स्टडी करेंगे बाद में, आपको कल भी बताया था। इसमें कोई प्रॉब्लम डिफरेंस में? अच्छा, अब चलते हैं हम अपने अगले कंसेप्ट की तरफ कि पार्टनरशिप की टाइप्स कितनी। अच्छा, पार्टनरशिप की टाइप्स हैं, पार्टनर की टाइप नहीं है। पार्टनरशिप की सिंपल कंसेप्ट है, दो टाइप्स हैं। पार्टनरशिप की कितनी टाइप्स हैं? दो टाइप्स हैं, एक पर्टिकुलर पार्टनरशिप और एक पार्टनरशिप एट will. Particular का मतलब जो मखसूस खास, जो खास क्या, खास क्या, ऐसी पार्टनरशिप जो किसी खास पर्पस के लिए की जाए या किसी खास मुद्दत के लिए की जाए, ऐसी पार्टनरशिप को कहते हैं पर्टिकुलर पार्टनरशिप। फिर से सुन लीजिए, पर्टिकुलर पार्टनरशिप कौन सी पार्टनरशिप है? जो किसी स्पेसिफिक पीरियड या स्पेसिफिक पर्पस के लिए की जाए, जैसे कोई डैम कंस्ट्रक्ट करवाना है, ठीक है, जैसे कोई मूवी बनानी है, जैसे, अ, तीन साल तक की पार्टनरशिप चलेगी जी, छह महीने तक चलेगी पार्टनरशिप। क्या हम पार्टनरशिप में पर्पस या पीरियड को स्पेसिफाई कर सकते हैं? इसका जवाब है यस, कर सकते हैं। तो इस सूरत में अगर पर्पस को स्पेसिफाई कर दिया, रूल क्या है, जैसे ही वो पर्पस कंप्लीट हुआ या पीरियड एक्सपायर हुआ, पार्टनरशिप ऑटोमेटिकली खत्म।
और अगर इसको फर्ज कीजिए इसके बाद कंटिन्यू करते रहते हैं तो फिर ये पर्टिकुलर पार्टनरशिप नहीं रहेगी, ये क्या बन जाएगी? पार्टनरशिप एट will बन जाएगी। तो पर्टिकुलर पार्टनरशिप कौन सी पार्टनरशिप है? जो कि स्पेसिफिक प्रोजेक्ट या पीरियड के लिए क्रिएट की जाए, बिल्कुल इसकी इजाजत है। रूल क्या है कि जैसे ही पर्पस कंप्लीट होगा या पीरियड एक्सपायर होगा, ये पार्टनरशिप डिसॉल्व हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, अलहदा नोटिस देने की जरूरत नहीं है। नॉर्मल केस में ना नोट, अगर किसी ने पार्टनरशिप को छोड़ना हो ना या पार्टनरशिप खत्म कर तो नोटिस होता है, रिटन नोटिस। कौन सा नोटिस? रिटन, जबानी कलामी नहीं, नोटिस ही नहीं, रिटन, जबानी कलामी नहीं। लेकिन अगर पर्टिकुलर पार्टनरशिप है और उसका पर्पस या उसका जो टाइम था कंप्लीट हो गया है, नोटिस की जरूरत नहीं, उधर ही फारिग हो गया। हाँ, लेकिन अगर पर्पस या पीरियड कंप्लीट होने के बाद भी इसको कंटिन्यू करें तो लॉ कहता है हम ये समझेंगे कि पुरानी पार्टनरशिप खत्म हो गई, उसकी जगह नई पार्टनरशिप शुरू हो गई। जो नई पार्टनरशिप है ये कौन सी है? पार्टनरशिप एट will. Concept समझ आ गया? पुरानी खत्म हो जाती है ऑटोमेटिकली, अगर कंटिन्यू करें तो फिर उसका स्टेटस क्या हो जाता है? दूसरी पार्टनरशिप है पार्टनरशिप एट will. पहली थी पर्टिकुलर पार्टनरशिप, दूसरी ये ऐसी पार्टनरशिप होती है जिसमें कोई ड्यूरेशन या प्रोजेक्ट मेंशन नहीं होता कि कौन सा प्रोजेक्ट कंप्लीट करने के लिए बनी है या क्या ड्यूरेशन होगी। तो ड्यूरेशन या प्रोजेक्ट स्पेसिफाइड नहीं होता। इसका मतलब है इसकी कोई लिमिट, इसका दी एंड नहीं डिसाइड हुआ। ठीक है, पर्टिकुलर पार्टनरशिप है तो दी एंड डिसाइड होता है छह महीने बाद, छह साल बाद, दो साल बाद, या ये कंप्लीट हो जाएगी कंस्ट्रक्शन फिर इसके बाद। पार्टनरशिप एट will में ड्यूरेशन या प्रोजेक्ट स्पेसिफाइड नहीं है। अच्छा, एट will, will का मतलब होता है मर्जी। पार्टनरशिप एट का, एट will का मतलब है ऐसी पार्टनरशिप जिसमें हर एक की मर्जी है। मर्जी क्या, जितना अरसा पार्टनरशिप में रहना चाहता है रहे, और जब उसकी मर्जी नहीं है, मर्जी है तो पार्टनरशिप में रहे, और मर्जी नहीं है तो पार्टनरशिप को छोड़ दे। ऐसी पार्टनरशिप को कहते हैं पार्टनरशिप एट will. कोई प्रोजेक्ट कंप्लीट होने का इंतजार नहीं करना, कोई पीरियड कंप्लीट होने का इंतजार नहीं करना। जब तक दिल है पार्टनर रहे, और जब पार्टनर बनने का दिल नहीं है, शौक पूरा हो गया, पार्टनरशिप छोड़ दें। ऐसी पार्टनरशिप को क्या कहते हैं? At will. जिस दिन आपने नोटिस, नोटिस दिया पार्टनरशिप को छोड़ना है, नोटिस दें, पार्टनरशिप खत्म।
नोटिस इन राइटिंग दे, जब चाहे पार्टनरशिप खत्म कर दें। पार्टनरशिप और एट will में फर्क क्या हुआ? पर्टिकुलर पार्टनरशिप थी, स्पेसिफिक पीरियड या प्रोजेक्ट, वो कंप्लीट होगा तो फिर खत्म हो गया, ठीक है, नोटिस रिक्वायर्ड नहीं है। लेकिन पार्टनरशिप एट will में नोटिस रिक्वायर्ड है और इन राइटिंग रिक्वायर्ड है। कौन सा? इन राइटिंग। भाई कब नोटिस देना है? जब निकलना है नोटिस दे। हाँ, वो ये कहता है कि जो आपने नोटिस देना है ना पब्लिक नोटिस, उसमें डेट लिख दीजिएगा कि नोटिस को कब से इफेक्टिव समझा जाए। यानी मैं आज क्या तारीख है सर, मैं नोटिस दिया 20 तारीख से बी-, 20 नवंबर दिसंबर दिसंबर 20 दिसंबर से मैं पार्टनर नहीं हूं। अब नोटिस आज दिया, नोटिस पे इफेक्टिव डेट डाली 20 दिसंबर की, तो पार्टनरशिप कब डिसॉल्व होगी? 20 दिसंबर। और अगर मैंने नोटिस दिया और उसमें डेट लिखी नहीं, जिस दिन नोटिस कम्युनिकेट हुआ उसी दिन फर्क। पार्टनरशिप एट will कब डिसॉल्व होगी? भाई पर्टिकुलर पार्टनरशिप कब डिसॉल्व होगी? पीरियड या पर्पस कब, पीरियड या प्रोजेक्ट कंप्लीट हो। और पार्टनरशिप एट will कब डिसॉल्व होगी? जब नोटिस दे देंगे। नोटिस में अगर डेट मेंशन है तो उस डेट, नोटिस में अगर डेट मेंशन नहीं है तो जैसे ही नोटिस देंगे, लेकिन ये नोटिस इन राइटिंग देना भैया, बार बार कह रहा हूं, जुबानी कलामी नहीं देना, ठीक है। अच्छा फर्ज कीजिए, अब ये एक आखिरी कंसेप्ट आज का, मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं, आपने बताना ये पार्टनरशिप एट will है कि नहीं। एग्जांपल बताता हूं पार्टनरशिप एट will है कि नहीं। पार्टनरशिप एग्रीमेंट हुआ, उसमें कोई पीरियड और प्रोजेक्ट मेंशन नहीं है। पूरी बात सुन लीजिएगा, कोई पीरियड या प्रोजेक्ट मेंशन, लेकिन एक लाइन लिखी हुई है कि कोई भी पार्टनर रिजाइन तब कर सकता है जब बाकी के सारे पार्टनर्स की रजामंदी हो, वरना रिजाइन नहीं कर सकता, वरना रिजाइन नहीं कर सकता। भाई बात समझ रहे हैं? क्या ये कौन सी टाइप ऑफ पार्टनरशिप, क्या पार्टनरशिप एट will है? कितने स्टूडेंट का है पार्टनरशिप एट will है? अगर आप देखें ना कि उसने कोई पीरियड या प्रोजेक्ट मेंशन नहीं किया तो इसमें लगता है पार्टनरशिप एट will है, लेकिन साथ ही साथ उसने एक अगली बात भी लिख दी, क्या? कोई पार्टनर अपनी मर्जी से अकेला रिजाइन नहीं कर सकता, विड्रॉ नहीं कर सकता, सारे पार्टनर की कंसेंट होगी फिर विड्रॉ कर सकता है। तो उसका मतलब यह है अब ये पार्टनरशिप एट विल नहीं रही, पार्टनरशिप एट विल नहीं रही। अच्छा, फिर क्या रही इसके बारे में लॉ साइलेंट है। पार्टनरशिप एट विल नहीं है भाई, विल क्यों नहीं है? क्योंकि अपनी मर्जी से नहीं जा सकता, सारे की कंसेंट जरूरी है। पार्टनरशिप एट विल नहीं, फिर क्या है? लॉ खामोश है। हमें इशारा इससे मिल रहा है कि ये फिर शायद पर्टिकुलर पार्टनरशिप की तरफ चली जाती है बात, पर्टिकुलर पार्टनरशिप कि इसमें हमने जब तक सारे एग्री ना होंगे फिर नहीं कर सकते। क्लियर? टाइप्स ऑफ, क्या difference between co ownership and partnership clear हो गया? क्या टाइप्स ऑफ पार्टनरशिप समझ आ गया? इसकी असाइनमेंट अच्छे तरीके से कीजिएगा और ख़ास तौर पे आपने ये चीज़ जहन में रखनी है कि टाइप्स ऑफ पार्टनरशिप और कंसेप्ट है, टाइप्स ऑफ पार्टनर्स और कंसेप्ट है। आज टाइप्स ऑफ पार्टनरशिप पढ़ा है, कल टाइप्स ऑफ पार्टनर्स पढ़ना है। ले जी, कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए।
सर, जो लोग बिजनेस करते हैं, दो भाई हैं, उन्होंने बिजनेस ऑन भी किया उस दुकान को और बिजनेस भी कर रहे हैं, उससे प्रॉफिट भी शेयर कर रहे हैं।
जी, आज का लेक्चर यहाँ पे ख़त्म करते हैं हम। अल्लाह हाफिज़।